सच्चाई एक ओप्रेशन की तरह होती है जो थोड़ा सा दर्द तो जरूर देता है लेकिन राहत भी देता है नमस्कार दोस्तों मैं जोतिस आचारिय वासुदो मिस्रा आपका अपने चैनल भविश्य वाड़ी पावर आप दलोर्ड में हर्दिक स्वागत करता हूँ दोस्तों आज का यह जोतिस का कार्यक्रम आप लोगों के लिए यानि की ब्रिसब रासी वालों के लिए बेहद ही ज़्यादा खास और महत्तोपुण कार्यक्रम साबित होगा आज बात करेंगी आपके मासिक रासिफल के बारे में जी हाँ आपके मंतली प्रेडिक्षन के बारे में आप लोगों के लिए साल 2024 का मार्च का महिना किस प्रकार से रहने वाला है इस मार्च के महिने में आप लोगों के जीवन में कौन-कौन से बड़े बदलाओ कौन-कौन स ग्रह इस महीने आपके लिए सहायक साबित होंगे आपके कारियों में आपको सफलता प्रदान करेंगे तो ही कौन-कौन से ग्रह आपके लिए बाधक के रूप में कारिय कर सकते हैं साथ ही साथ इस महीने आपके जीवन में क्या कुछ चमतकारी घटनाए घटित हो सकती है आप आपकी सिहत कैसी रहेगी, आपकी लब लाइब कैसे रहेगी, आपकी सिख्षा, आपका दामपत्य जीवन, आपका परिवारिक जीवन, आपका भाग्य, करियर, बिजनेस, वियापार और फाइनेस के दरिष्टी कोन से यह हमारचे कमहिना आप लोगों के लिए किस प्रकार से रहने वाला है साथ ही साथ इस महीने के प्रभाव को अपने लिए और जादसरेश्ट और बहतर परिणाम प्रदान करने के लिए याने की बहतर परिणाम प्रदायक बनाने के लिए क्या उपाय आपको करना चाहिए इन तमाम प्रकार के प्रसनों के उत्तर आज के इस जोतिस क कार्यक्रम में आपको बड़ी सरलता और सहचता के साथ बताने वाले हैं इसलिए कार्यक्रम को बिना मिस किये अंत तक देखिए और अगर आप अपनी जन्म कुंडली पर हमसे परामर्स लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और वीडियो में आपको हमारा कॉंटेक्ट नंबर मिल जाएगा जहां से आप वार्टस अप करके या फिर डारेक्ट कॉल के थ्रूँ अपॉइन्मेंट लेकर अपनी जन्म कुंडली का विस्तार पूर्वक विस्लेशन करवा सकते हैं तो दोस्तों देखिए जैसा कि आपको मालूम है जो मासिक रासिफल होता है मंतलि प्रेडिक्शन यह मुल रूप से सूरिय के गोचर की गड़ना पर आधारित होता है क्योंकि सूरिय देव हर तीस दिन में हर महिने अपना रासि परिवर्तन करते हैं इसलिए मासिक रासिफल में सूरिय की गोचरिय इस्थिति का ग्यान होना बेहत आवस्थक माना जाता है तो देखिए अभिवर्तमान समय में सूरिय देव गोचर कुंडली में अपने परम सत्रू सनी देव की मुल तरिकोंड रासी कुम्भ रासी में गोचर कर रहे हैं हाला कि सत्रू की रासी में गोचर कर रहे हैं लेकिन फिर भी बलवान अवस्था में गोचर कर रहे हैं तो आपके लिए अनुकुल होंगी यह 14 मार्च 2024 तक याने की इसी महिने के 14 तारिक तक इसी कुम्भ रासी में गोचर करेंगे फिर 14 मार्च को रासी परिवर्तन करके अपने परम मित्र देव गुरुब रहस्पति के मुल्त रिकोंड रासी मीन रासी में प्रवेस कर जाएंग और आने वाले 14 से 15 अपरेल तक इसी मीन रासी में गोचर करते हुए आपको प्रभावित करेंगे यहाँ पर देखा जाए तो मीन रासी में पहले से ही राहु का गोचर हो रहा है फलतह सूर्य और राहु की यूति बनेगी और इस यूति को गरहन योग के नाम से जाना जात है लेकिन आपको घबराने के आऊशत्ता नहीं है क्योंकि यह जो दुर्योग बना है यह देवगुरु ब्रहस्पति की रासी में बना है और देवगुरु ब्रहस्पति अभिवर्तमान समय में बल्वान अवच्था में अपने मित्र के घर में घोचर कर रहे हैं साथ ही ग्रहों का भी विशेज बल प्राप्त होगा फलतह यह मार्च का महिना सूरिय की गोचरिय इस्तिति के आधार पर आपके लिए अद्भूत परिणाम प्रदायक कही जा सकती है जिहां क्योंकि हर ग्रह का सपोर्ट यहां पर सूरिय को देखने को मिलेगा तो कई छेत्रों में आपको इस महिने अद्भूत और स्रेश्ट परिणाम की प्राप्ति होगी अगर सामान ये द्रिष्टी कोण से देखा जाए तो आप सभी ब्रिशब रासी वालों के लिए यह जो मार्च का महिना है यह आपके करियर के द्रिष्टी कोण से आपके बिजनेस व्यापार के द आपको शुरुआत में ही करना पड़ेगा हाला कि आपकी जो आमदनी होगी याने कि आपकी आये वह काफी मजबूत होगी फलतह जो भी उतार चड़ाव कारिय च्छेतर में होगी उसका अनुभाव याने कि उसका नेगटिव इफेक्ट आपके उपर नहीं पड़ेगा क्य कि धन की जो इस्तिती है वह काफी मजबूत रहेगी फलतह आपके लिए समय को अच्छा ही कहा जा सकता है देखा जाए तो इस मार्च के महिने में परिवार वालों के साथ आप समय व्यतित करेंगी कहीं न कहीं परिवार वालों के साथ घुमने फिरने जाने का मौका आपको घर परिवार में कोई धार्मी क्रिया कलाब की रूप रेखा तैयार हो सकती है साथी साथ भाग्यका साथ आपको मिलेगा और कहीं न कहीं अपने वरिष्टे जनों अपने से बड़ों का असिरवाद मिलेगा और यह समय आपके करियर में भी आपको विशेश सफलता तो देगा ही देगा साथ ही साथ आपके सोचने समझने की सकती आपके विवेक और आपके ज्यान को भी यह महिना मजबूती प्रदान करने वाला कहा जा सकता है हाला कि आपके प्रेम संबंधों में थोड़ा तनाव और टकराव की स्थिति आपको देखने को मिलेगी लेकिन वेवाहिक जीवन की स्थिति काफी बढ़िया नजर आएगी याने कि देखा जाए तो यह सब चीजे थोड़ी थोड़ी मात्रा में आपको अवस्य देखने को मिलेंगी यह तो हो गई कुछ सामान्य जानकारी अब हर एक चीज के बारे में एक एक टॉपिक पर विशेश चर्चा करते हैं तो सबसे पहले आपकी सेहत के बारे में जान लेते हैं जी हाँ आपकी हिल्थ के बारे में तो देखिए कुंडिली का जो पहला भाव होता है लगन भाव यह आपकी सेहत का होता है और लगन के स्वामी कोन बनते हैं तो सुक्रदेव बनते हैं कुंडली के कर्म भाव दसम भाव में अपने सत्रू मंगल के साथ गोचर करेंगे कहीं न कहीं इस समयाओ धी में आपके लिए सूर्य की स्थिति अच्छी है और लगन की जो मूल कारक होते हैं मंगल वो भी बहुत होंगे और कहीं न कहीं इस समय आप देखा जाये तो आपके लिए राहू का प्रभाव भी देखने को मिलेगा आपके आई भाव में छटे से छटा होता है तो कहीं न कहीं यह समय आपको थोड़ा सा अपने खान पान और रहन सहन पर ध्यान देने के लिए कहा जा सकता है वह कुम्भ रासी में उनका गोचर हो रहा है कुछ दिन के पस्चाद रासी परिवर्तन करके मीन रासी अपनी नीच रासी में चले जाएंगे साथ मार्चा को तो ऐसे में साथ मार्चा तक का समय तो अच्छा है आपके सिक्षा के दरिष्टी कोण से अगर आप एक बिद्ध्यार्थी है साथ मार्चा तक आपका कोई एक्जाम है कोई कॉम्पेटिसन एक्जाम प्रत्योगी परिच्छा तो वहाँ पर आपको लाब मिल जाएगा लेकिन साथ मार्चा के पस्चाद जैसे ही राज कुमार्बूत रासी परिवर्तन करके अपनी नीच रासी मीन रासी में जाएगे वैसे ही पहले तो नीचत्व का प्रभाव और उपर से राहू के साथ यूती बना करके जड़त्व दोस्का निर्मार कर देंगे फलतह आपका मन पढ़ाई से भटकेगा पढ़ाई में बिल्कुल भी आपका मन नहीं लगेगा कहीं न कहीं साथ मार्चे के पस्चात आप सभी विद्यार्थियों को अपने पढ़ाई के प्रती विसेश कारिय करने के आऊ सकता है वहीं अगर आपकी लव लाइप आपके प्रेम संबंधों के बारे में बात की जाए तो कुंडली का पंचम भाव ही आपकी लव लाइप का होता है और जैसा कि आपको मालूम है राज कुमार बुद्ध होते हैं आपके लव लाइप के कंट्रोलर यानि कि पंचम भाव के स्वामी और यहाँ पर 7 मार्चे तक इस्थिति अच्छी है लेकिन 7 मार्चे के पस्चात इस्थिति में कुछ नकुछ डाउन देखने को मिलेगा यानि कि अगर आप किसे के साथ रिलेशन्सिप में है तो एक से लेकर के 7 मार्चे तक तो रिष्टे बहतर होंगी एक दूसरे को आप समझेंगे लेकिन 7 मार्चे के पस्चात धिरे-धिरे कोई गलत भावमी आपके रिष्टों में तनाव का कारण बन सकती है इस बात का विशेश रुप से आपको ध्यार रखना है वहीं अगर आपके वेवाहिक जीवन मेरिड लाइब के बारे में बात की जाए तो सप्तम भाव जो होता है वह आपके वेवाहिक जीवन आपकी मेरिड लाइब यानि कि आपके दामपत्य जीवन का होता है और सप्तम भाव के स्वामी 15 मार्चे तक मंगल महराज भाग्य भ कहा जा सकता है जीवन साथी के साथ रिष्टों में मधूरता आएगी जीवन साथी आपकी भावनाओं को समझने का प्रयास करेगा और कहीं न कहीं जीवन साथी का पूरण सपोर्ट आपको प्राप्त होगा आप अपने पार्टनर याने की अपने जीवन साथी के सहयोग से का करना चाहते हैं तो कर सकते हैं वहां भी आपको लाभ की प्राप्ती होगी वहीं अगर आपके भाग्य के बारे में बात की जाए तो कुंडली का जो नवम इस्थान होता है यह आपके भाग्य का होता है और कहीं न कहीं भाग्य के स्वामी सनी देव बनते हैं कर्मभाव यानि इस पश्टता के साथ कहा जा सकता है कि पूरे मार्चे के महिने में भाग्य का साथ आपको प्रबल रुप से देखने को मिलेगा जी हाँ आप जितना ज्यादा मेहनत करेंगे भाग्य चार कदम चल करके आपको सफलता प्रदान कर देगा याने कि भाग्य के द्रिष्टिकोंड से इस मार्चे के महिने को अत्यंती स्रेष्ट कहा जा सकता है भाग्य के प्रभाव से ही आपके कई प्रकार के पुराने रुके हुए कारिया पूरे होंगे आपको अपने वरिष्टे जनों का अपने से बड़ों का अपने इस्ट और अ साथ ही साथ इस समय आप सहीं चीजों को समझने का प्रयास करेंगी जो आपके लिए काफी अनुकुल कहा जा सकता है याने की भाग्य के दृष्टी कोंड से यह महिना अत्यंती स्रेश्ट साबित होगा वहीं अगर आपके करियर और बिजनेस व्यापार के बारे में बात की ज कुली का जो दसम इस्थान होता है यह आपके करियर का होता है और सप्तम भाव बिजनेस व्यापार का आपके करियर के स्वामी कोन बनते हैं तो सनी देव बलवान अवस्था में करियर भाव में ही आने की कर्म भाव में है और लाब भाव में गुरू कहीं न कहीं यह समय मार्चे के महिने को स्रेष्ट परिणाम प्रदायकी कहा जा सकता है क्योंकि सप्तम्भाव का स्वामी मंगल अपनी उच्च रासी में गोचर करेंगे फिर सनी देव के साथ यूती बना करके गोचर करेंगे सनी देव की रासी में तो निस्चित तोर पर आपको अपने बिजने स्वयापार में भी विशेश सफलता और लाभ की प्रापती होगी चाहे आप किसी भी प्रकार से कोई भी बिजने स्वयापार क्यों न कर रहे हो तो वहीं अगर आपकी आर्थिक इस्थिति के बारे में बात की जाए तो देखिए कुंडली का जो एकादस इस्थान होता है या आर्थिक द्रिश्टि कोण से क्योंकि पैसा आपके पास बड़ी मात्रा में आएगा भी और पैसा संचित भी होगा फलतह पैसों को ले करके कोई भी आपके मन में चिंता नहीं रहेगी कुल मिला करके देखा जाए तो आप सभी ब्रिसब रासी वालों के लिए यह जो मार् धन के द्रिश्टि कोण से तो कहना ही नहीं फिर भी इस महिने के प्रभाव को और बहतर बनाने के लिए रोजाना आप केसर का तिलक लगाईए और चंदन का तिलक लगाईए इसके साथ ही गुरुवार के दिन मंदिर में जा करके चने की दाल दान दीजिए और सुक्रवार के दिन घोडे को चने की दाल खिलाएं इसके अलावा गणपती अथरवर सिर्स और स्रिसुक्त का पाठ आप रोजाना कीजिए ये हमारे चेका महिना आपके लिए अदभूत परिणाम प्रदायक साबित होगा तो दोस्तों हमें उम्मीद है जानकारी आपको पसंद आई हो अगर जानकारी अच्छी लगे तो लाइक कीजिए सेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए तो चलिए फिर मिलते हैं एक नए और ताजा एपिसोड में तब तक के लिए आप हमें इजाजत दीजिए नमस्कार